Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे क्वांटम कंप्यूटर को लेकर। क्वांटम कंप्यूटर जो है इस समय चर्चा का विषय बना हुआ है और आगामी परीक्षा में क्वांटम कंप्यूटर से रिलेटेड प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। कैबिनेट ने मंजूरी दी है, इसमें कितने रुपए खर्च किए जाएँगे, इसके करंट पोर्शन को भी हम देखेंगे, साथ ही हम इसके स्टैटिक पार्ट को भी देखेंगे कि क्वांटम कंप्यूटर क्या होते हैं, ये किस पे वर्क करता है और आने वाले टाइम में क्वांटम कंप्यूटर से क्या फ़ायदे हो सकते हैं। इन सभी चीज़ों को हम इसमें समझेंगे। आइए सबसे पहले हम जानते हैं कि ये जो चर्चा का विषय बना हुआ है ऐसा क्यों है। क्वांटम कंप्यूटिंग क्षेत्र में महाशक्ति बनेगा देश, सुरक्षा में भी मिलेंगी मदद। जो क्वांटम कंप्यूटर है उसको बनाने के लिए मंजूरी मिली है। क्वांटम मिशन को कैबिनेट की मंजूरी के लिए जो है कितने हज़ार रुपए खर्च हो रहे हैं, तो छः हज़ार करोड़ रुपए इसके लिए खर्च होंगे। और आपको मैं बता दूँ कि क्वांटम मिशन के तहत ये चीज़ें 2021 से ही स्टार्ट थी, अब जाके 2023 में इसको मंजूरी मिली है। आइए देखते हैं पूरे करंट न्यूज़ को। क्वांटम प्रौद्योगिकी में शोध और विकास को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय क्वांटम मिशन को मंजूरी दी है। आपको ये चीज़ें याद रखनी है परीक्षा की दृष्टि से कि राष्ट्रीय क्वांटम मिशन क्या है और किससे संबंधित है। क्वांटम कंप्यूटिंग के क्षेत्र में भारत को दुनिया की अग्रणी शक्ति बना, बताने, बनाने के लिए सरकार इस मिशन पर अगले सात वर्षों में लगभग छः हज़ार करोड़ रुपए खर्च करेगी। इससे क्या होगा तो स्वास्थ्य, फार्मा, संचार, रक्षा, ऊर्जा और डाटा सुरक्षा क्षेत्र में मदद मिलेगी। भारत इस तरह की क्षमता रखने वाले छह देशों अमेरिका, फ्रांस, चीन, कनाडा, फिनलैंड और ऑस्ट्रेलिया की कतार में शामिल हो गया है। भारत से पहले जो है अमेरिका, फ्रांस, चीन, कनाडा, फिनलैंड और ऑस्ट्रेलिया इसके लिए कार्य कर भी रहे हैं और इन लोगों ने काफ़ी हद तक आगे भी बढ़ चुके हैं और इसमें अब भारत भी शामिल हो चुका है। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर और जितेंद्र सिंह ने कैबिनेट बैठक में लिए गए निर्णयों की जानकारी दी। उन्होंने बताया कि मिशन को तय समय में पूरा करने के लिए क्वांटम कंप्यूटिंग, क्वांटम संचार, क्वांटम सेंसिंग एवं मेट्रोलॉजी और क्वांटम सामग्री एवं उपकरण के क्षेत्र में चार अलग अलग हब मिशन को जो है दिशा निर्देश देने के लिए एक गवर्निंग बॉडी बनाने का भी फैसला हुआ है। मिशन का संचालन विज्ञान एवं तकनीकी विभाग के मिशन डायरेक्टर करेंगे।
और इन्होंने बताया है ये कि जो कैबिनेट मिशन की बैठक हुई है, उसमें कितने हज़ार करोड़ रुपए खर्च हो रहे हैं, ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि ये करंट की चीज़ें हैं तो आपको यहाँ से प्रश्न बनेंगे। जैसा कि मैंने आपको कई बार बताया है कि जब कोई क्वेश्चन या कोई मुद्दा जो करंट अफेयर में रहता है, उससे करंट की चीज़ ना पूछ के कभी कभी उसके स्टैटिक पोर्शन को भी पूछा जाता है। तो हम इसके स्टैटिक पोर्शन को भी देखेंगे। उससे पहले कुछ चीज़ें और देख लेते हैं यहाँ पर कि देखिए कम समय में कई गुना डाटा प्रोसेस करेगा। इसकी कुछ तकनीकी के बारे में दिया हुआ है कि क्वांटम तकनीकी में सामान्य कंप्यूटर से कई गुना अधिक डाटा कई गुना कम समय में प्रोसेस किया जा सकता है। यह मिशन सटीक समय संचार व नेविगेशन के लिए परमाणु प्रणालियों और परमाणु घड़ियों में उच्च संवेदनशीलता से लैस मैग्नेटोमीटर विकसित करने में मदद करेगा। सुपर कंडक्टिंग और फोटोनिक तकनीकी जैसे विभिन्न प्लेटफॉर्म में आठ वर्षों में पचास से एक हज़ार भौतिक कंप्यूटर क्यूब बिट की क्षमता वाला क्वांटम कंप्यूटर विकसित करने का लक्ष्य है। लगभग इसका लक्ष्य है कि आठ वर्षों में ये पूरा लक्ष्य हो जाए कि पचास से एक हज़ार भौतिक जो है क्यूबिट की क्षमता वाला क्वांटम कंप्यूटर बन जाएगी। क्यूबिट क्या होता है, हम आगे भी स्टैटिक पोर्शन पढ़ रहे हैं तो उसमें आपको जानकारी दी जाएगी। आइए अब हम इसके कुछ स्टैटिक पोर्शन को देखते हैं जहाँ से आपको प्रश्न बन सकते हैं। अभी आपने क्यूबिट पढ़ा था, यही है आपका क्यूबिट। अगर आप कंप्यूटर के क्षेत्र में जानकारी रखते हैं तो आपको बिट, बाइट और इन सब के चीज़ों के बारे में नॉलेज होगा। कंप्यूटर जो होता है वो सिर्फ बाइनरी लैंग्वेज को ही आ, समझता है, आप कह सकते हैं आसान भाषा में, ठीक है। तो उसकी कोडिंग जो होती है ज़ीरो वन होती है, जिसे हम लोग बाइनरी डिजिट कहते हैं, ज़ीरो और वन। वन टाइम में सिर्फ एक ही वन ही जो है प्रोसेस होता है। लेकिन जो हमारा क्वांटम कंप्यूटर होता है वो क्यूबिट पे वर्क करता है। तो क्यूबिट में क्या होता है कि जो ज़ीरो और वन की प्रणाली होती है, ज़ीरो और वन ये वन टाइम में दोनों को एक साथ प्रोसेस कर सकता है। जबकि हमारे जो नॉर्मल कंप्यूटर होते हैं या लॉजिकल कंप्यूटर आप कह सकते हैं, तो उसमें क्या होता है वन टाइम में सिर्फ एक ही डेटा हमारा प्रोसेस होता है, इसलिए उसकी स्पीड कम होती है। लेकिन क्वांटम कंप्यूटर में ऐसी चीज़ें नहीं होंगी, इस वजह से आने वाले टाइम में स्पीड भी आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। जो वर्तमान समय में सुपर कंप्यूटर होते हैं उसकी कैपेसिटी से भी ज़्यादा ये तेज़ वर्क करेंगे और उससे भी ज़्यादा शक्तिशाली होंगे जब ये पूरा डेवलप हो जाएगा। आइए हम जानते हैं इसके बारे में। देखिए, क्वांटम कंप्यूटर भौतिक विज्ञान के क्वांटम सिद्धांत पर कार्य करने वाले कंप्यूटर होते हैं, जो क्वांटम सिद्धांत की सहायता से सिस्टम को अत्यधिक तेज कार्य गति प्रदान करते हैं। आज के आधुनिक सुपर कंप्यूटर भी क्वांटम कंप्यूटर से के समान जो, के सामने जो है वो धीमे पड़ जाते हैं। मतलब जो क्वांटम कंप्यूटर है वो सुपर कंप्यूटर से भी ज़्यादा शक्तिशाली होगा। जिन कार्यों को सुपर कंप्यूटर हफ्तों में मतलब अगर कोई काम आपको करना है सुपर कंप्यूटर पे, उस पर अगर एक हफ्ते का समय लगता है तो उन्हें क्वांटम कंप्यूटर कुछ सेकंड में समाप्त कर सकता है। तो सोचिए कि जो एक हफ्ते का काम अगर कोई कुछ सेकंडों में कर रहा है तो उसकी स्पीड, उसकी कैपेसिटी कितनी अच्छी होगी। क्लासिकल कंप्यूटर डाटा को स्टोर व एक्सेस करने के लिए बाइनरी डिजिट या बिट का प्रयोग करते हैं। जैसे बाइनरी डिजिट वही मैंने आपको बताया ज़ीरो और वन होती है, जो एक समय में केवल दो वैल्यू ज़ीरो या एक को दिखा सकते हैं। एक समय में सिर्फ एक ही दिखाते हैं, या तो ज़ीरो फिर या तो वन। परंतु क्वांटम कंप्यूटर में डेटा को स्टोर व एक्सेस करने के लिए क्वांटम बिट या क्यूबिट इसे पढ़ते हैं, क्यूबिट का प्रयोग किया जाता है, जो एक समय में ज़ीरो और एक को एक साथ ही दिखा सकता है। तो जो नॉर्मल कंप्यूटर हमारे होते हैं या उसे कह सकते हैं आप क्लासिकल कंप्यूटर, वो वन टाइम में या तो ज़ीरो दिखाते हैं या तो वन को प्रोसेस करते हैं। जबकि जो क्वांटम कंप्यूटर का मॉडल होता है या उसको बनाने का जो पैटर्न है उस पर जो उसकी प्रोसेसिंग होती है ज़ीरो और वन दोनों एक साथ की जा सकती है। यदि आपने फिजिक्स की कुछ चीज़ें पढ़ी होंगी तो आपको ये चीज़ें पता होंगी कि जब हमारा डिनोट होता है ज़ीरो तो इसका मतलब है होता है ऑन, और जब वन हो वन होता है तो इसका मतलब ऑफ होता है। ये दो वैल्यूज़ होते हैं, इसको भी उसी से डिनोट करते हैं जैसा कि बिट होता है। तो नॉर्मल कंप्यूटर कार्य करने के लिए बाइनरी डिजिट का प्रयोग करते हैं, जो दो वैल्यूज़ ऑन ऑफ या आप ज़ीरो वन भी कह सकते हैं को दर्शाता है। वहीं क्वांटम कंप्यूटर कार्य करने के लिए क्यूबिट का प्रयोग करता है, जो दो डेटा वैल्यू ज़ीरो और वन एक साथ वो अलग-अलग भी दिखा सकता है। तो ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ एक ही साथ दिखाएगा, आप चाहेंगे तो, तो उसमें ऐसा प्रोसेस होता है कि वो अलग-अलग भी दिखा सकता है। इस प्रकार के एक समय में दो से अधिक वैल्यूज़ को दिखा पाता है ये। क्वांटम कंप्यूटर विज्ञान के क्वांटम सिद्धांत पर कार्य करता है। ये कंप्यूटर किसी सुपर कंप्यूटर की तुलना में हज़ारों गुना तेज होता है। ये सारी इसकी कुछ क्वालिटीज़ है जो आपको जान लेनी चाहिए। इन कंप्यूटर में क्वांटम बिट या क्यूबिट का प्रयोग किया जाता है, जो एक साथ ज़ीरो और वन की वैल्यूज जो है दिखा सकता है। इन कंप्यूटर को कार्य करने के लिए शून्य डिग्री से कम तापमान पर रखा जाता है, जैसे क्वांटम बिट अपना कार्य जो गुण जो उसकी होती है, जो उसकी क्वालिटीज़ होती है, वो बनाए रखता है। तो उसको अगर टेम्परेचर की बात करें तो ज़ीरो डिग्री से कम टेम्परेचर होना चाहिए जहाँ पर आप जो है क्वांटम कंप्यूटर को यूज़ करेंगे। अगर हम क्वांटम कंप्यूटर की साइज़ की बात करें तो जो आपके रेफ्रिजरेटर होते हैं उससे बड़ी नहीं होगी कंप्यूटर क्वांटम कंप्यूटर की साइज़।
अगर क्वांटम कंप्यूटर आपका डेवलप हो जाता है तो बहुत सारे एरियाज़ में बहुत से बेनिफिट होंगे, जिसमें से आपका है कि इस कंप्यूटर के प्रयोग से भविष्य में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इसका प्रयोग अक्सर आप सुनते भी हैं, तो कृत्रिम जो होते हैं बुद्धि का विकास के लिए इसका प्रयोग किया जा सकता है। दवा उद्योग में इसके प्रयोग से कठिन जो रासायनिक गणनाओं को किया जाएगा, जिससे दवाई उद्योग में भी विकास हो सकेगा। और इसकी सहायता से भविष्य में यातायात अनुकूल प्रणालियों का प्रयोग किया जाएगा, जिससे यातायात को सहायता प्रदान होगी। इसका इस्तेमाल जो है इंटरनेट पर हो रहे साइबर क्राइम, साइबर सिक्योरिटी, इसके बारे में आप अक्सर सुना करते हैं, तो उसके लिए भी उस क्षेत्र में भी क्वांटम कंप्यूटर से बहुत ही हेल्प हो पाएगी। देखिए, अगर हम लोग डेली के वर्क को अगर देखें या आपके जो पर्सनल वर्क होते हैं उसके लिए जो आपके होते हैं क्लासिकल कंप्यूटर ही बेहतर होते हैं। लेकिन अनेक ऐसे मतलब टिपिकल्स वैज्ञानिक, रासायनिक और गणनाएँ होती हैं जो कि नॉर्मल कंप्यूटर से प्रयोग किया भी नहीं जा सकता और करना भी कठिन होता है। तो उसको देखते ही क्वांटम कंप्यूटर को लाने के लिए सभी देश जो है आगे बढ़ रहे हैं, उसी में आपका भारत भी शामिल हो चुका है और आने वाले सात से आठ वर्षों में सारी चीज़ों को डेवलप कर लिया जाएगा। उम्मीद है क्वांटम कंप्यूटर से रिलेटेड सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट वीडियो में नए करंट टॉपिक के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।